सिद्ध चक्र विधान पहली पूजन में जो जयमाला लिखी है, इस जयमाला में एक अज्ञानी संसारी सिद्ध दशा तक कैसे पहुंचते हैं, इसकी पूरी चर्चा एक सांग रूपक के रूप में ली गई है। तो इतने एक छोटे से समझ लीजिए बारह छंदों में ये पूरी मुक्ति मार्ग की चर्चा इतने से में की है। ये भी समझ लीजिए कवि की विशेषता है। सांग रूपक क्या बनाया, क्या उदाहरण लिया? सांग रूपक उसे कहते हैं, एक तो दृष्टांत और सिद्धांत होता है, दृष्टांत दिया और सिद्धांत घटित किया, लेकिन जो दृष्टांत के सभी अंग बराबर सिद्धांत पर घटित हो। क्या दृष्टांत बनाया कि जैसे एक राजा अपने शत्रु पर विजय कैसे प्राप्त करता है और अपना राज्य कैसे स्थापित करता है, राज्य की स्थापना के साथ शत्रु का पूरा समूल नाश कर देता है ताकि कभी कोई बाधा उसे आवे ही नहीं, और फिर आराम से अपना राज्य में सुख से वह निवास करता है। ऐसे ही ये संसारी जीव मुक्ति तक की यात्रा अपनी कैसी पूर्ण करता है। संसार चक्र में फंसा हुआ जीव कर्म चक्र से निकलकर नए चक्र के द्वारा धर्म चक्र को समझकर सिद्ध चक्र में कैसे प्राप्त हो जाता है, प्राप्त कर लेता है, समझ लीजिए उसकी पूरी प्रक्रिया एक तरह से पूरा विधान ही है। और खास करके इस जयमाला में भी वह सभी चर्चा आ रही है।